आप सभी से रिक्वेस्ट, सत्संग को जितना बन सके शेयर बटन दबाकर दूसरे तक पहुंचाते जाएं। इस सेवा कार्य के लिए आप कभी पीछे ना हटिए, इसमें कोई पैसे की जरूरत नहीं। हम सभी का लक्ष्य उद्देश्य क्या है? धर्म को आगे फैलाना, यही हमारा उद्देश्य होनी चाहिए। तो इसको फैलाने का माध्यम अभी तो कोरोना में यूट्यूब, तो खूब लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इसी माध्यम के द्वारा हम इस धर्म को, इस सत्संग को आगे फैला सकते हैं। तो ना संघर्ष ना तकलीफ, तो फिर क्या रखा है जीने में? बड़े बड़े तूफान रुक जाते हैं अगर आग लगी हो सीने में। सुंदर शाह जी, कुछ कर गुजरने की आग हम में है, कुछ कर गुजरने की आग हम में है, तो क्या करना, इस सेवा कार्य को आगे बढ़ाते रहिए। अब श्रीमुख वाणी की चर्चा होगी। श्रीमुख वाणी के बिना ये दुनिया क्या, श्रीमुख वाणी के बिना ये दुनिया क्या, कुछ भी नहीं, बस अंधकार ही अंधकार, कुछ भी नहीं, बस अंधकार यहां। सत सत प्रणाम नमन श्रीमुख वाणी को, सत सत प्रणाम नमन इस ब्रह्मवाणी को, जिसके कारण साथियों रोशन सारा जहां, जिसके कारण रोशन सारा जहां। श्री जी किरंतन प्रकरण 48 प्रथम चौपाई में कहते हैं, आदेश देते हैं, खिन एक लेहूं लटक बजाई, जन्म तही तेरो अंग झूठो, देखतई मिट जाए, देखतई मिट जाए। सुंदर साथ जी, ये जीवन क्षण भंगुर है, तो क्षण मात्र के संयोग को भजाओ, इस जीवन का सदुपयोग करो, श्री जी कहते हैं। सुंदर साथ जी, शरीर तो जन्म से ही नाशवंत है, एक न एक दिन ये शरीर पटक ब्लूम मिट ही जाएगा, पानी का परपोटा। क्योंकि सुंदर साथ जी, स्वयं को समस्त पृथ्वी का अधिपति मानने वाले भी चले गए, कितने ही ऐसे लोग संसार छोड़कर चले गए। स्वर्ग के शिरोमणि कहलाने वाले श्री जी कहते हैं इंद्रादि देव भी चले जाते हैं, काल के चपेट में आ जाते हैं, घूमते रहते हैं, जन्म मरण के चक्र इनको भी लगी है। क्या बात, आज देखते ही देखते आप हम सबकी आयु व्यतीत हो रही है, क्या पता कब गिर जाएगा शरीर, हम जानते हैं, फिर भी परमात्मा को भूल रहे हैं। श्री जी कहते हैं संसार का यह खेल मेरे प्यारे सुंदर साथ जी, श्री जी कहते हैं क्षण मात्र का है। तो इस खेल में अपने हृदय में परब्रह्म परमात्मा को रमन कराने श्री जी कहते हैं।
उनकी इच्छा मात्र से दुनिया बनी है, खेल बना है। इस खेल में इस सुरता को नहीं लिपटाना है, उनके चरणों में लिपट जाना है। यही श्री जी का कहने का अभिप्राय है कि आप धाम धनी के चरणों में अपने आप को मिटा दो। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की। जैसे अग्नि के ताप से लकड़ी अपना नाम रूप सब कुछ मिटा देती है, अग्नि ही बन जाती है लकड़ी। अग्नि के ताप से जलाते हैं ना जब अग्नि लकड़ी को, तो जल करके लकड़ी कोयला बन जाती है, अग्नि ही बन जाती है, अग्नि का ही स्वरूप रूप बन जाती है। प्यारे सुंदर साथ जी, वही लकड़ी पानी में भिगाकर जलाएं तो, पानी में भीग जाए तो, और फिर जला दिया जाए तो लकड़ी आधी जलेगी, आधी रह जाएगी, धुआं प्रकट करेगी। तो ऐसी अधजली लकड़ी न खुद जलकर आग बनती है, न दूसरे के काम आती है, धुआं फैलाती है। वैसे ही हम संसार में डूबे हुए हैं, विषय वासना के चक्कर में बार बार पड़ते हैं, बार बार पड़ते हैं, तो यह अग्नि नहीं जला सकती। समझ में आ रही है साथ जी? जीव अधकच्चा है तो इस वाणी का ज्ञान अंदर जाएगा ही नहीं, कुछ असर होगा ही नहीं, कुछ काम का ही नहीं। जैसे कोई एक आईना हो, बहुत वर्षों से पड़ा हो घर में, उसके ऊपर धूली धूल चढ़ा हो, सना हो, ढका हो, और फिर आप उसको जा करके उठाकर मुंह देखना चाहेंगे तो मुख नहीं देख पाएंगे, मुंह नहीं देख पाएंगे। उसी प्रकार साथ जी विषय से लथपथ ये जीव धूल से सनी हुई ढकी हुई आईना की तरह है साथ जी। श्री जी ने कहा संसार का व्यर्थ चिंतन हटा दो मेरे भाई। जहां जहां मन जाता है वहां से गीता में लिखा है मन को खींचो, हटाओ और परमात्मा के चरणों में लगाओ, राज्य के चरण में लगाओ। एक धाम धनी के सिवाय किसी का भी चिंतन मत करो। एक धाम हृदय में लेके उड़ाई दीजिए अरवा, सुरता ये कई राखिए मूल मिलावा माही। ये वृत्ति हमें बनानी चाहिए, तभी हम वृत्तियों से, विषयों से दूर जा सकते हैं, त्याग हो जाएगा हमारा मन। जप में, ध्यान में, भक्ति में क्यों नहीं लगता? प्रश्न क्यों? क्योंकि साथ जी हमारा जो मन है ये बुरी आदतों का शिकार हो गया है। बोलो प्राणनाथ प्यारे की। तो ये गीता ने उपाय कहा, कि जहां जहां ये मन जाता है बलपूर्वक वहां से हटाओ और परमात्मा के चरणों में, धनी के चरणों में लगाओ। थोड़े समय में ही ये मन अपने आप सज जाएगा, लग जाएगा। अभ्यास है न तो कौनते, या अभ्यास तो करना ही पड़ेगा। अभ्यास के साथ साथ वैराग्य की भी आवश्यकता गीता ने बताई। मामती भी कहते हैं, राखो शेर वैरागनी। वैराग्य होता है तो क्या होता है? मन एकदम बस में, कंट्रोल में आ जाता है। वैराग्य का मतलब संसार से राग हट जाना। अब वैराग्य कब होता है हमको? वैराग्यवान जो भी पुरुष होते हैं उनके संग करने से, उनके साथ में रहने से, संग का रंग। श्री जी कहते हैं तुम संग करो सत बातें। श्री जी कहते हैं जैसे कोई चोरों का संग करते हैं तो चोरी के उसके अंदर क्या उत्पत्ति, भाव उत्पत्ति, भाव आने लगते हैं। कोई व्यभिचारी के संग में चले जाए तो व्यभिचार के भाव आने लगेंगे, आने लगेंगे कि नहीं साधु जी? उसी प्रकार धाम की ब्रह्म सृष्टि, कोई भक्त, कोई विरक्त, कोई सन्यासी, कोई संत, कोई साधु पुरुषों का संसर्ग करेंगे, समागम करेंगे तो वैराग्य अपने आप होने लगता है। बोलो प्राणनाथ प्यारे की। तो कहा वैराग्य में ही आनंद है। कहते हैं त्रिलोकी का राज्य भी वैराग्य के सामने तुच्छ है। बोलो प्राणनाथ प्यारे की। और सुंदर साथ जी, ये सब वैराग्य से ही तो ध्यान कर पाएंगे। वैराग्य नहीं होगा तो ध्यान में मन नहीं लगेगा, चितवनी में मन नहीं लगेगा, भजन में ध्यान में मन नहीं लगता। तो वैराग्य लाइए। संत जन प्राणनाथ जी आदेश करते हैं, राखो शेर वैराग्य। लेकिन भजन ध्यान हठपूर्वक करते रहना चाहिए। आगे चलकर अपने आप आप ही आप ये हमारा जो मन है ये लग जाएगा, सज जाएगा, अपने आप सज जाएगा ये। लेकिन हठपूर्वक लगे रहना चाहिए। और राज्य से प्रार्थना भी करनी चाहिए परमात्मा से, हे धामधनी, आप अपना नित्य अखंड शुद्ध बुद्ध अखंड जो सुख है वो थोड़ा सा भी दे दीजिए, थोड़ा भी दे हो जाएगा मेरे लिए। क्यों? संसार के लंबा चौड़ा सुख भी किसी काम का नहीं, और राज्य का थोड़ा भी, परमात्मा का थोड़ा भी आनंद सुख मिल जाए, थोड़ा भी, तो बहुत ही लाभप्रद रहता है। तो लगे रहना चाहिए। मंडी पड़ो, गुजराती भाषा में कहते हैं मंडी पड़ो। तो मन, बुद्धि और हमारी इंद्रियां, इन सबको भजन में लगाना है, ध्यान में लगाना है, जप सुमिरण में लगाना है, ये महामती कहते हैं। और जो हम ऐसे करेंगे तो अवश्य राज जी महाराज मदद करेंगे, परमात्मा मदद करते हैं। कई लोग तो निराश हो गए, इतने सालों से कर रहे हैं, कुछ नहीं हो रहा है, और पूजा पाठ सब बंद, भोग लगाना बंद, आरती पूजा बंद। विश्वास रखिए, श्री जी कहते हैं। महात्मा गांधी ने भी कहा है, हमेशा ये विश्वास रखिए कि परमात्मा हमारे साथ में है। और बात भी सही है, बाले थे बुढ़ापे लगे मेरे सिर पर खड़े सुवन, धनिका हमारे सिर पर हाथ है, महामती खुद कहते हैं, बाले थे बुढ़ापे लगा मेरे सिर पर खड़े सुवन, धनी का हाथ है, आशीर्वाद है, तो हम कैसे निराश हो सकते हैं, हम कैसे जगत में हार सकते हैं? विजय में कोई शंका नहीं होनी चाहिए। बोलो प्राणनाथ प्यारे की। धामधनी की कृपा, संत महात्माओं की कृपा कभी असफल नहीं जाता। ऐसा कोई भी काम नहीं है कि कृपा से हम नहीं कर पाएंगे। बहुत ही महान होता कृपा। तो निराश नहीं होनी चाहिए, निराश में नहीं पड़ना चाहिए। बस कुसंग से, असत्संग से बचना चाहिए। भजन बच्ची सत्संग में करते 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 इसमें मन लगाना है, क्योंकि यही सब तारने वाला साधन है, संसार तो डुबाने वाला है। हमें तो तर जाना है, डूबना नहीं है, है ना? तो मनुष्य सत्संग से तर जाता है और कुसंग से, माया से डूब जाता है। भोग, आलस्य, प्रमाद, ये सब क्या है? ये सब नरक ले जाने वाले हैं। ये सब हमको कहीं ऊपर नहीं ले जाते, भोग ये सब। तो शास्त्रों ने कहा सर्वथा त्याग करो इसका, आसक्ति में मत रहो। भारी से भारी विपत्ति आ जाए, भारी से भारी प्रतिकूल परिस्थिति बने, तब भी आप भजन भक्ति धर्म का त्याग नहीं करो। प्राण भले ही चले जाएं, विश्वास करीने दौड़े जे तारतम न फल ले सके। कभी असत कर्म नहीं करेंगे, कभी पाप नहीं करेंगे, गलत काम नहीं करेंगे, क्योंकि हमारे साथ में परमात्मा खुद है, सब देख रहे हैं, तो उनको याद रखना चाहिए। कई लोग तो निंदा, स्तुति, अपमान इसमें भी पड़े होते हैं और इसी में प्रसन्न अप्रसन्न रहते हैं। और सच्चे जो भक्त होते ना, सच्चे, वे निंदा, स्तुति, प्रशंसा, सम्मान, इन सब से दूर दूर भागते हैं। चिंता, भय, शोक, इन सब से व्याकुल भी नहीं होते।
श्री जी कहते हैं विचारो इन सब बातों, विचार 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 ही भेदे सकल संधान। और विचार नहीं करोगे तो मूर्खता है। मनुष्य विवेक दिया है उसको, विचार कर सकते हैं। शास्त्रों में कहा है संसार की जो विषय है उसको विष के समान समझो और इमीडिएट उसको त्याग कर दो। बोलो प्राणनाथ प्यारे की। क्यों? विष से मनुष्य एक जन्म में ही मरता है, परंतु विषयों के सुखों का जो भोग है अगर हम करते जाएंगे तो मरने का तांता ही लग जाएगा। इसीलिए कहा देखन को ये खेल खिन को लिए जात लपटाए, महामत रुदे रमे तासो उपजत ता जाकी छाए। ये कहा मनुष्य इस सांसारिक मायावी खेल में लिपटे हुए जा रहा है, लिपटे हुए, और परमात्मा की इच्छा मात्र से, धनी की इच्छा मात्र से खेल बनाए, उनका पता तक नहीं। ये तू देख नाटक निमक को, अब करे कहाँ विचार, पाँव पल में उलंघले, ब्रह्मांड सुन निराकार। सुंदर साजी श्री जी ने कहा ये संसार मिथ्या नाटक क्षण मात्र का है, इसमें सुविचारी रहे छो, क्या विचार कर रहे हो? पल के चतुर्थ अंश जितने समय में आप, श्री जी कहते हैं, मैंने कह रहा हूं, इस ब्रह्मांड को पार करो। बोलो प्राणनाथ प्यारे। खाली ब्रह्मांड ही नहीं, पाव पल में उलंग ले ब्रह्मांड सुन निराकार, शून्य निराकार सहित सारे ब्रह्मांड को आप पार करो। तो श्री जी का कहने का अभिप्राय, असली बात क्या है कि एक क्षण भी आप अपने धनी को मत भूलो, श्यामा श्याम को मत भूलो। भूल गए तो क्या होगा? बड़ी भारी खतरे में पड़ जाए। बड़ी भारी खतरे की वस्तु है। हाँ, जिस क्षण हम धनी को भूल जाते हैं, जब उनकी विस्मृति हो जाती है, उस क्षण यदि प्राण चले जाए तो हमारे लिए खतरा है कि नहीं साथ जी? इसीलिए जितना भी समय जीवन बचा है, एक भी क्षण उनकी स्मृति के बिना धनी के स्मृति के बिना नहीं निकलना चाहिए, नहीं जाना चाहिए। इसलिए तो कहा सुरता ये कई रखिए मूल मिलावे माहे, है ना। निश दिन ग्रहिए प्रेम सुर, है ना। निश दिन, दिन भर रात भर भोजन भजन करते रहें। रात में सोते हुए प्राण निकल गए समझ लो, तो हमारे लिए कोई खतरा नहीं, क्योंकि हमने दिन में भी भजन 18 घंटे भजन किए, है ना। रात में, रात्रि के समय सोते समय, स्वप्न में भी, है ना, स्वप्न में भी ऐसे भक्त भजन करते थे, सुनने को मिला है। होगा, ऐसा ही होता है। तो श्री जी कहते हैं इशक लगाए पिया सो पूरा, इशक लगाए पिया सो। आप जिससे प्रेम करते हो ना, उससे रात दिन भक्ति करो उसका। मिथ्या संसार से, देह से, मन आदि से, हाँ, ये जो दृश्यमान जगत है, अनात्माओं से, जड़ वस्तुओं से हमारा अटैचमेंट है, अटैचमेंट, आसक्ति। तो श्री जी ने क्या कहा, इसक लगाए पियासो, वो सब त्याग करके, त्याज्य समझ करके, शास्त्रों में लिखा है ये सब का त्याग करो बुद्धि से। और एक आत्मा धनी पहचानी, इसक लगाए, विशुद्ध आत्मा में पहले प्रतिष्ठित हो जाओ। श्री जी ने कहा है ना, एक आत्मा धनी पहचानी, ये पुरुषार्थ है। अपने आप को एक आत्मा, मैं चिन्मय, चिन्मय स्वरूप, दिव्य व्यापक सर्वस्व स्वरूप आत्मा हूं, एक आत्मा, शुद्ध हूं, बुद्ध हूं, अखंड हूं, अविनाशी हूं, अनंत हूं, अद्वैत हूं। श्री जी कहते ऐसी भावना करो, शांत अपने आप हो जाओ, करते ही नहीं हो फिर शांति चाहते हो। आत्मा भाव में आ जाओ, फिर आत्मा भाव से धनी को प्रेम करते जाना है। एक आत्मा धनी पहचानी, धनी से इशक लगाओ, लाड़ लड़ाओ, क्योंकि राज्य की प्रेम की ही तो प्रधानता है सर्वत्र। बस श्री जी कहते हैं उनके चरणारविंद में आपका प्रेम हो जाए, यही हमारा काम है, यही करने के लिए आए थे। और इसमें जितने भी विघ्न आने वाले हैं और जिन जिनसे भी आते हैं विघ्न भक्ति के लाइन में, सबको त्याग करना है। चढ़े मंडे साथ श्री जी खुद कहते हैं सबको परित्याज्य समझना चाहिए, नहीं तो ये गिराएंगे आपको। हमारा कर्तव्य क्या है? त्याग करना। और जो सच्चे हैं हितैषी, उसका त्याग नहीं करना। सच्चे मित्र हमें मदद करते हैं, उनके साथ हमें रहना चाहिए, मदद करते हैं। जो हमें सहायता करते हैं, हमें संभल देते हैं, गुरुजी हो, संत हो, साथ देते हैं ये लोग, सद्बुद्धि देते हैं, उनका काहे को त्याग करना। आजकल तो संत गुरुजनों को ही त्याग कर रहे हैं लोग। ये लोग क्या डिगा रहे हैं क्या आपको? ऐसे लोगों का हमेशा सत्संग करना चाहिए। स्वार्थी कपटियों का संग छोड़ना चाहिए। ऐसे का संग पड़े और बोलते हैं मुझे भजन भक्ति अच्छी नहीं लगती। धर्म क्या कहता है? खूब मेहनत करो, भक्ति करो, अच्छे संग करो, अपना दायित्व निभाओ, बोझ उठाने वाला बनो। पुरुषार्थी बनेंगे, मेहनती बनेंगे तो ही धामधनी हमें ऊपर से वरदान देंगे। बोलो प्राणनाथ प्यारे की। परमात्मा साथियों उसी का साथ देता है। किसका? जो पुरुषार्थ करता है। अहंकारी, अज्ञानी, लुच्चे, लफंगे, कपटी, लोभी, लुच्चे, इन लोगों का साथ हमें छोड़ देना चाहिए, नहीं तो हम भी वैसे ही हो जाए। अपने आप पर काम करते जाना है। बोलो प्राणनाथ प्यारे। श्री जी कहते हैं सावधान, आज तो इंसान इंसान को डस रहा है, आज इंसान इंसान को डस रहा है, और सांप घर के कोने में बैठकर हंस रहा है, और सांप घर के कोने में बैठकर हंस रहा है। इसलिए बातों से नहीं, रातों से लड़नी है। श्री जी कहते हैं इस भक्ति लाइन में आगे बढ़कर खुश खुशहाल जिंदगी जीनी है, हंसते मुस्कुराते हुए, हंसीबा खेलीबा करीबा ध्यानम, बढ़ जाती है कई गुना खूबसूरती महज मुस्कुराने से, बढ़ जाती है कई गुना खूबसूरती महज मुस्कुराने से। एक बार मुस्कुराइए। अगर मगर लोग बाज नहीं आते मुंह फुलाने से, मगर लोग बाज नहीं आते मुंह फुलाने से। बोलो प्राणनाथ प्यारे। तो हम खुश रहेंगे ना तो धनी की असीम मेहर दया ये बनी रहेगी। खुशी कब आएगी? खुद को अनुभव करने से। मैं असंग आत्मा हूं, एक आत्मा धनी पे, मैं अलिप्त हूं, असंग हूं, अलगारी हूं, शुद्ध हूं, बुद्ध हूं, चेतन हूं, संसार बंधन से दूर हूं। धनी की नजर मुझ पर है। भावना करें, मैं शांत हूं, शांत हूं, शांत, मैं खुश हूं, मैं खुश हूं, मैं खुश हूं। मुस्कुराइए। मैं उत्साहित हूं, मैं उत्साहित हूं, मैं सत्संग उमंग से सुन रहा हूं, मैं झूम रहा हूं खुशी से। अनुभूति करें, अनुभूति करें। मैं समृद्धिशाली, समृद्धि स्वरूप हूं।
मुझसे सभी को निरंतर सुख शांति के किरणें मिलते हैं। मैं सर्व शक्तियों से भरपूर शक्तिशाली हूं, मैं निर्भय हूं, मैं सुरक्षित हूं, मैं निश्चिंत हूं। मैं इतना महान हूं, इतना महान हूं, धनी का हूं, सफलता का सितारा हूं। मैं बहुत बुद्धिमान हूं, मैं विजयी हूं, मैं बहुत धनवान हूं, मैं बहुत सुखी हूं, मैं बहुत प्रसन्न हूं। क्या जाता है, भावना कीजिए। मैं संतुष्ट हूं, मैं बहुत खुश हूं, मैं प्रकाशवान हूं, मैं धनवान, गुणवान, दया निधान, दिव्य हूं, क्योंकि उसका अंश हूं। मैं सबको प्यार देता हूं। अनुभव कीजिए, सोचिए, विचारिए। मैं सबका प्यार भी पाता हूं, देता भी हूं। मैं सबको दुआएं देता हूं और सब मुझको दुआएं देते हैं। क्या जाता है भावना करने में? सभी के प्रति मैं शुभ भावना, शुभ कामना रखता हूं और सारे लोग मेरे ऊपर शुभ भावना, शुभ कामना रखते हैं। मैं स्वतंत्र हूं, मैं निर्बंध हूं, मुक्त हूं। बोलो प्राणनाथ प्यारे की। मैं हर संकल्प को पूरा करने में सक्षम आत्मा हूं। मैं हर असंभव कार्य को सफल बना सकता हूं, इतनी पावर है मेरे अंदर। मैं हर वक्त हर घड़ी पॉजिटिव सोचता हूं, सकारात्मक विचार आते हैं मुझ में। और ये भी बात लेना, मैं निरोगी हूं, मैं पूरी तरह से स्वस्थ हूं। फिर धनी को हाथ जोड़कर कहें, हे धाम धनी, आपने मुझे कितना सुंदर जीवन प्रदान किया। हाँ, इस जीवन के लिए आपको लाख लाख धन्यवाद, शुक्रिया। धनी को कहें। माता पिता को माध्यम बनाया, हे माता पिता आपको भी खूब खूब शुक्रिया, धन्यवाद। जो भी सहयोग देते गए उनको भी सहयोगी, आपका भी शुक्रिया। शरीर आपको भी शुक्रिया, सभी मित्र बंधुओं का भी शुक्रिया, पूरी फैमिली का शुक्रिया करें। सबको दिल से दुआएं दें, सबका भला हो। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामय। सभी निरामय रहे, सभी शांत रहे, मस्त रहे, सुखी रहे, खुश रहे। कर सकते हैं सुबह उठकर। ये टेक्निक है, ये टेक्निक श्री जी ने सिखाया, शास्त्रों ने सिखाया। ये एक आत्मा धनी पहचानिए, निर्मल होना यही उपाय। इस तरह हम अंदर उतरते हुए सो जाते हैं तो पूरी नींद भी आत्ममय बन जाती, ध्यान बन जाती है, सपने नहीं आएंगे, शांति, प्रेम, आनंद की प्राप्ति होती जाएगी। आनंद की प्राप्ति बैठ कर के भी कर सकते हैं, है ना। ऐसे सीधा लेटे, शरीर को ढीला ढीला छोड़ दें, शिथिलता का अनुभव करें। पहले 2-3 मिनट तक लंबी गहरी श्वास लें। अभी जो बोला ना, मैं शुद्ध बुद्ध मुक्त आत्मा हूं, ये भावना करें 2-3 मिनट। मैं शरीर नहीं हूं, मैं शरीर नहीं हूं, मैं शरीर नहीं हूं। शरीर शिथिल हो रहा है, धीरे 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 शरीर शिथिल होता जा रहा है। शरीर, श्वास एकदम शांत होता। सोते समय करिए, दिन भर टाइम नहीं मिलता, सोते समय कीजिए। आहिस्ता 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 श्वास गहरी होती जा रही है, फिर श्वास भी शिथिल हो रही है, भीतर जा रही है, आ रही है, एकदम छोटी हो, मन शांत है। लेटे लेटे भावना करनी चाहिए। बाहरी कुछ भी आवाज आए, शोर शराबा, अपने को तो शांत बनाना है, शून्य बनाना है, लेटे रहना है, शून्य हो जाना है। बाहरी आवाज आएगी उसको सुन लेना, कोई उसके साथ संबंध नहीं रखना कि क्यों आया, कैसे आया। चुपचाप हमें ध्यान में उतर जाना चाहिए, ध्यान करना चाहिए अविरोध भाव से। मैं धाम की लाडली सखी हूं, राज्य की परम पवित्र शांत स्वरूप परम धाम की ब्रह्मांगना हूं। बैठ के करें, सो के करें, सहज बैठ के भी कर सकते हैं। ऐसे सीधा बैठें, ज्ञान मुद्रा लगाएं, देखिए ऐसे, फिर शिथिल हो जाएं, शरीर को, बॉडी को शिथिल करें और धनी के चरणों में समर्पण भाव लाना है। क्यों? देह से परे जाने का नाम ही तो ध्यान है। साक्षी भाव लाना होगा, समर्पण से साक्षी भाव भी आती है। सहज हो जाना है, शांत, निर्विचार, बिल्कुल शांत। इस तरह करेंगे तो अपने आप धीरे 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 सज जाएगी ध्यान। पलके, पुतलियां, ये आंखों को एकदम सहज कर देना। ऐसे करते हैं कई लोग, ऐसे दबाते हैं आंखों को, नहीं, सहज बंद कर देना है। और फिर शिथिल हो जाने के बाद धामधनी के चरणों में देखना है, दर्शन करना है उनके चरणों को, चरणों से लेकर संपूर्ण स्वरूप, एक आत्मा, पहले तो आत्मा का हो गया, फिर धनी की पहचान, फिर स्वरूप चितवनी, स्वरूप सुंदर सनकुल सकोमल, उनके चरणों में देखें। स्वरूप सुंदर सनकुल सकोमल, रूह देख नैना खोल नूर जमान। हे आत्मा, हर श्वास में धनी का नाम ले, उनको देख। इस तरह करनी है।
प्रीति रखना, समर्पण भाव रखना, ऐसे नहीं होगी, ऐसे नहीं होगा। हृदय रूपी आसन, ये आसन है, उनको विराजमान कराना, फिर उनका नाम ले लो, बजा बड़ा आनंद आएगा, क्योंकि बहुत ने आनंद लूटा है। कहना धनी को, हे धनी, मेरा हर कार्य कर्म आपकी पूजा हो, सब कुछ आपका ही तो है, मैं तो क्या हूं, हम सब क्या है, निमित्त मात्र है, है ना। एक श्लोक है, कर्ता कारयिता भवान निमित्त मात्र मेवाहम। तो चरणार बिंद में सुंदर साजी, हमारा प्रेम हो जाए तो हमारा काम बन जाए। इश्क लगाए पियासो पूरा, अवला होए यह निस, खेले अवला होए यह निस। तो इस मार्ग पर जो चलते हैं समर्पित भाव से, तो उनकी सुरक्षा के लिए, जो भी इस मार्ग पे चलते हैं उनकी सुरक्षा के लिए देखा गया है परमात्मा तत्पर रहते हैं, सुरक्षा करते हैं। इसलिए कहना, हे धनी, मैं आपको भूलू नहीं। तमेव माता च पिता तमेव, तमेव बंधुश्च सखा तमेव, तमेव विद्या द्रविणं तमेव, तमेव सर्वं मम देव देव। हरदम श्लोक चिंतन, चौपायों का चिंतन, नाम जप। हे धनी, मैं आपको न भूलूं, मैं न भूलूं, क्योंकि धनी की स्मृति, परमात्मा की स्मृति संपूर्ण विपत्तियों का नाश करने वाली है। बोलो प्राणनाथ प्यारे के, सर्व विपत्ति मोक्षणम, शास्त्रों में लिखा है। सुरता ये कई रखिए, तो राज्य की स्मृति बनी रहे। अंधकार में लालटेन की तरह प्रकाश करने वाली है स्मृति, सहारा देने वाली है। घोर अंधकार हो, लालटेन जलाइए, कितना सहारा मिलता है, इसके सिवा तो कोई सहारा नहीं। सुरता एक के स्मरण में लगी रहे तो ही हम इस मोह माया से छुट सकते हैं, तर सकते हैं, छुट सकते हैं। यस्य स्मरण मात्रेण जन्म संसार बंधनात् विमुच्यते। महाभारत की श्लोक है ये, महाभारत में लिखा है। तो कहते हैं श्री जी, ज्यारे धनी धनवट करे, त्यारे बड़ बैरी ना हरे। मन चित्त आ बड़ी गया काम सराड़े चढ़े, मन चित्त व्याकार, सब काम ठीक हो जाते हैं, धनी कृपा कर देते हैं तो सब काम ठीक हो जाते हैं। तो सच्चे हृदय से मेरे धनी हे खसम, पुकार कीजिए, पुकार।
धनी से एक ही बात कही है, धनी मैं आपको कदापि नहीं भूलूं, है ना। ऐसी कृपा हो मनमोहन, तेरी चरणों में मेरी लागी लगन, ऐसी कृपा हो मनमोहन। कहते हैं ना, शंकर है ना, सफेद आंख के फूल से प्रसन्न होते हैं, चंद्रमा वस्त्र के तंतु से प्रसन्न होते हैं, साधुजनों को हाथ जोड़ो प्रसन्न हो जाते हैं। परंतु अक्षरातीत पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का हम मात्र स्मरण करेंगे तो वो प्रसन्न हो जाते हैं। बोलो प्राणनाथ प्यारे के। तो धनी का स्मरण, परमात्मा का स्मरण, उनको उनका याद, उनको याद करने मात्र से सब कुछ सराड़े चढ़े सिद्ध हो जाता है, कल्याण हो जाता है। जारे धनी धनवट करे त्यारे बड़ बैरी ना हरे, बड़ी गया काम सराड़े चढ़े, मन चित्तव्या कारज सरे। सदा सदा के लिए व्यर्थ चिंतन दुख सब मिट जाता है और महा आनंद की प्राप्ति हो जाती है। हम कृतकृत्य हो जाते हैं, धाम परम धाम की प्राप्ति हो जाती है। तो इतना सस्ता सौदा और क्या होगा प्यारे सुंदर साथ जी, इतना सुगम साधन और क्या हो सकता है। और इतना सुगम साधन, इतना सुगम काम भी हम कर न सके तो हम करेंगे क्या? इसमें न तो पैसा खर्च होता है, न परिश्रम होता है सुंदर साथ जी, हैं? तो रोज करना चाहिए। हर पल तुम्हारी याद आती रहे प्रियतम, आती रहे, तेरी छवि मन को लुभाती रहे, हर पल तुम्हारी याद आती रहे प्रियतम, आती रहे, हर पल तुम्हारी याद। सुबह नींद खुलने से लेकर कहा रात्रि नींद न आने तक, हे प्रभु, हे श्यामा श्याम, मैं आपको भूलूं नहीं, कहते रहना। प्रारंभ कर दें आज से ही कहना, नहीं कहते हैं तो इसी में अपने आप को डुबो दें। श्री जी कहते हैं सुरता एक ही राखिए, इसका मतलब यह है, फिर सब काम सिद्ध हो जाएगा, इसमें कोई संदेह नहीं। गीता में श्री कृष्ण ने कहा, 8वां अध्याय 7वां श्लोक खोलिए, तस्मात् सर्वेषु कालेषु माम अनुस्मर युद्ध च। सब समय में मेरा स्मरण कर अर्जुन, और युद्ध भी कर, काम भी कर, कार्य भी कर। तात्पर्य क्या हुआ इसका?
समय पर आप काम धंधे में पड़े रहो, कोई बात नहीं, लेकिन हरदम हरदम धाम धनी को, परमात्मा को याद करो। आप कैसे भी हो, शुद्ध हो, अशुद्ध हो, अच्छे हो, बुरे हो, मंद हो, आप बीमार हो, धनवान हो, निर्धन हो, कैसे भी हो, कैसे भी क्यों ना हो, केवल ये सरल साधन अपनाओ। हृदय से, प्रेम से, आर्त होकर, रोकर, कल कलनी कल कली ने कहूँ छू तमने आओ जो आने छने। हे धनी, रो रो कर कहते हूं मैं आपको भूलूं नहीं। हे धनी, केवल धनी की याद, बस कल्याण हो जाएगा। तो लगन हमारी होनी चाहिए, कृपा धाम धनी की होगी होगी। कितना सरल सुगम साधन, तरह तरह के ऐसे अनेक साधन है, लेकिन सीधा सरल चट स्वीट कॉट एंड क्लियर साधन भक्ति है। इसलिए श्री जी ने कहा, किन एक ले हूं लटक बन जाए, किन एक ले हूं लटक बन जाए। मामत का ये संबंध पाई ऐसा अखंड सुख अपार। मूल संबंध के कारण ही अक्षरातीत धाम धनी के ऐसे अखंड अपार सुखों को हमने यहां प्राप्त किया। खुशी मनाए, आनंद मनाए, राज्य की कृपा हो गई हम सबके ऊपर, और उनकी कृपा से कल्याण होती है। महामती प्राणा जी भी धनी से प्रार्थना करते हैं, मैं आपको न भूलूं, मुझे प्रेम दीजिए, इश्क दीजिए मुँह अपनों मैं तासो करूं मिला। प्रार्थना करते हैं, प्रेम दीजिए, प्रेम के द्वारा मैं आपको कभी नहीं भूल पाऊंगी, प्रेम दीजिए। अब इसके सिवाय प्राणना जी न धन चाहिए, न संपत्ति चाहिए, न मान बढ़ाई चाहिए, न संसार में जो यश है और चाहिए, न प्रसिद्धि चाहिए। बस धनी जी मैं आपको नहीं भूलूं, आप मुझे प्रेम प्रदान कीजिए, मैं आपको कभी नहीं भूलूं। इसी बात में हमारा सब काम हो जाएगा, कोई काम बाकी नहीं रहेगा। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे। तो काम धंधा करते हुए, रसोई बनाते हुए, राज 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 धन धाम धनी है ना, झाड़ू देते हुए, कंप्यूटर चलाते हुए, हर समय हम ऐसा करते रहेंगे। हे धनी, हे कृपा करो, हे मालिक कृपा, मैं आपको कभी नहीं भूलूं, मैं आपका बन जाऊं, मैं आपको न भूलूं।
माया ममता परिहरो, कुमति कर जो दूर, मति राखो प्रभु प्राण मा तो पामो सुख जरूर। हमारे भीतर क्या है? राग, द्वेष, काम, क्रोध, लोभ, मोह, ये दोष है, ये माया की वृत्तियां हैं। तो ये दोष रहती है, इसलिए इसके कारण सच्ची प्रार्थना, सच्ची भक्ति हम नहीं कर पाते। फिर भी बार बार हमें क्या करना चाहिए? धनी से प्रार्थना करते रहना चाहिए। जैसे जैसे भक्ति में आगे बढ़ते हैं, ये राग, द्वेष, काम, क्रोध अपने आप निकलने लगते हैं, भागते हैं, ये डरते हैं। जैसे आपने देखा है, वो मोटर को स्टार्ट करते समय बार बार चाबी घुमाते घुमाते कभी एक ही चाबी से मोटर स्टार्ट हो जाता है। ऐसे ही धनी से प्रार्थना करते करते, भक्ति करते करते कभी हृदय से सच्ची प्रार्थना निकलेगी तो एक ही पुकार में काम हो जाएगा। बोलो प्राणनाथ प्यारे की। लेकिन हमारे हृदय में वो व्याकुलता नहीं है, वो पुकार उठनी चाहिए, हे प्रभु मैं आपको कभी नहीं भूलूं, इश्क दीजे मैं अपनो, इश्क लगाए प्यास पूरा। ये साधन सब कोई कर सकते हैं, बालक, मूर्ख, विद्वान, छोटे बड़े, हल्के, सभी कर सकते हैं। तो श्री जी ने कहा बड़ी गया काम सराड़े चढ़े, संपूर्ण कार्य सिद्ध हो जाएगा, सब बीमारी, आफत, संकट, प्रतिकूल परिस्थिति सब मिट जाएगा। सब रोगों का रामबाण है राजनाम। इसलिए श्री जी ने कहा अरट फेर उतावरो सुरता एक ही राखिए, श्याम श्यामा जी साथ जी जित बैठे है ना तले भौम। श्याम श्यामा जी साथ जी जित बैठे चौक वतन। कल्याण का सीधा उपाय श्री जी ने बताया। तो कलयुग से बचना हो, माया से बचना हो, तो हरदम धनी के चरणों में पड़े रहें, पुकारें, हे मेरे मालिक, हे धनी, हे खसम, हे पिया, चलते फिरते उड़ते बैठते मैं आपको न भूलूं। पुकारें, हे धनी मैं आपको न भूलूं। व्याकुलता पूर्वक सच्चे हृदय से पुकार करेंगे तो फिर अनंत जन्मों के पाप हमारे जलकर भस्मीभूत हो जाएंगे। तो इस प्रकार भजन करते रहें, बेड़ा पार हो जाता है। इससे संसार की आसक्ति भी छूट जाएगी। भजन गाते रहेंगे, भजन करते रहेंगे, धामधनी के चरणों में पड़े रहेंगे तो निश्चिंत हो जाना है। हाँ, बाकी सब उनकी कृपा से ठीक हो जाएगा। नाम स्मरण, धनी नाम स्मरण, राज धाम स्मरण, नाम स्मरण, बहुत लाभ है। जप करते रहें, प्रार्थना करते रहें, यही हम सबकी रीत है, यही हमारा काम है।
बाकी सब काम धाम धनी का है, फालतू हम पड़े हमारा काम हमारा काम करके, निमित्त मात्र बनिए, बाकी सब धाम धनी करेंगे, हमें कोई काम करना नहीं पड़ेगा, हमारा अंतःकरण निर्मल हो जाएगा, अच्छी बातें पैदा होगी, विचार अच्छे आएंगे। तो हम सभी इस सुलभ साधन में पड़े। कोई अयोग्य व्यक्ति भी हो, दुराचारी भी, गीता में लिखा है, दुराचारी भी हो, पापी भी हो, बुरे भी हो, कोई भी कर सकते हैं, सब कर सकते हैं, परमात्मा का नाम ले सकते हैं, बूढ़े, जवान, बालक सभी कर सकते हैं, पुकार सकते हैं, सर्व पातक से मुक्त हो जाता है। तो हमारे अवगुणों को वो नहीं देखेंगे, वो हमारे अवगुणों को तरफ नहीं देखेंगे। पापी अगर पुकार करता है तो उनकी दृष्टि पापी के पाप के तरफ नहीं जाएगी, वो तो क्या देखते हैं, हमारी पुकार को देखते हैं। तो इस प्रकार धनी का आश्रय लेकर, धनी का सच्चे हृदय से आश्रय लेकर श्री जी कहते हैं इस संसार से मुक्त हो जाओ, पिंड ब्रह्मांड को त्याग कर धनी के चरणों में जाकर मिले हो। इसलिए कहा, मेरे मीठे बोले साथ जी हुआ तुम्हारा काम, प्रेम में मगन होयो खुला दरवाजा धाम, सखीरी धाम जइए सखीरी। धाम धनी के नाम में इतनी ताकत हो, स्मरण करें, उनकी कृपा से सर्व कार्य सब मनोरथ पूर्ण हो जाएंगे। धनी के प्रेम में मग्न रहे श्री जी का रथगत हृदय का भाव, परम धाम का द्वार खुल गया है। तो कहते हैं सभी मिलकर श्री जी कहते हैं धनी का नाम जपो। जागने के लिए अंतिम समय आ पहुंचा है, दौड़ना हो दौड़ो, जितना बन सके दौड़ो, जितना हो सके उतना दौड़ो। श्री जी ने कहा अज्ञान को, माया को छोड़ो, इसमें से जागृत हो जाओ। हे prakashanand, मेरे को कह रहे हैं, इसलिए रंग गया। देखिए, उस प्रेम विलास को इसी संसार में बैठे बैठे अनुभव करना है, दौड़ना है उधर। उनका स्मरण होते ही धाम के अखंड सुखों का अनुभव ही बैठे घर जाके धाम हो जाएगा। अखंड निधि तारतम ज्ञान, जागृत ज्ञान, इससे हम अपने आप जाग जाएंगे। युगल स्वरूप के दर्शन में मस्त हो जाएंगे। उस प्रेमानंद लीला में, उस विलास लीला में प्रवेश करें। इन्हीं पवित्र भावनाओं के साथ सुंदर शाह जी, इन्हीं शब्दों के साथ आज यहीं पर विश्राम लेते हैं। आप सभी को अंत तक सुनने के लिए धन्यवाद, आभार। इसी प्रकार सत्संग से जुड़े रहिएगा, कल फिर मिलेंगे। प्रणाम।